आज हम कुछ problems करेंगे, equations of motion पे बेस्ट, तो ये question है, a train starting from rest, attains a velocity of 72 kmph in 5 minutes. Assuming that the acceleration is uniform, find the acceleration and the distance travelled by train for attending this velocity. तो सबसे पहले हम वो लिख ले, वो parameter जो हमको पता है, तो क्या रखा है, train starting from rest, तो rest का मतलब क्या है कि initial velocity, u क्या हो गया, 0, कितनी velocity attain की उसने, तो जो final velocity है, it is 72 kmph, और कितने time में की, 5 minutes, अचारते हो, ये अलग-अलग units में जब चीजें हैं, तो हमें unit भी convert करनी है, और हमको generally, ऐसा ही units में convert करना चाहिए, तो 72 km per hour, तो km per hour को meter per second में convert करना है, तो 1 km में चितना होता है, 1000 meter, 1 hour में 60 minutes, और हर एक minute में 60 seconds, तो 60 into 60, 3, 6, 0, 0 seconds, ये 2, 0 कर जा है, 5 से इसको 2 से cancel करेंगे ये आएगा, 5 ये आएगा 18, तो हमको ये याद भी रखना चाहिए, कि 1 km per hour जो है, 5 by 18 meter per second होता है, यानि कि अधर हमें कभी भी km per hour को meter per second में convert करना है, तो इससे multiply करेंगे, 5 by 18, तो 18 से 72 को हम कट करें, तो ये कितना जाएगा, 4, तो 4 into 5, यानि final velocity जो हमको दे रखी है, वो meter per second में, 20 meter per second में जाएगी, time, time कितना लगा, 5 minutes, जब 5 minutes को second में करना है, तो 1 minute में 60 seconds होता है, तो 5 into 60 seconds, तो these comes out to be 300 seconds, तो ये 300 seconds होगा है, अब क्या रहे है, acceleration uniform है, तो हम equation of motion तभी लगा सकते हैं, जब acceleration uniform है, तो सबसे पहले कमें क्या find करना है, acceleration, तो अब देखो, equations वो लगानी है, जिसमें जो हमारे को given variable हैं और unknown variable है, वही आएं, ऐसी equation नहीं लगा है, जिसमें unknown variables जादा हो जाएं, तो हमें velocity पता है, initial, final, time, और acceleration निकालना है, तो इन सब चीजों को कौन relate करता है, first equation, v is equal to u plus at, तो यहाँ से हम, क्या लिख सकते हैं, acceleration को v minus u upon t, v minus u upon t, यह जाएगा, तो v कितना है, 20, u कितना है, 0, t कितना है, 300, तो यह 20 by 300, 2 by 30, यानि कि 1 by 15 meter per second square आजाएगा, कम इसको ऐसे भी छोड़ सकते हैं, या इसको चाहे तो, decimal में convert करके भी लिख सकते हैं, ठीक है, now, second is, distance traveled for attaining this velocity, तो distance, अब हमें v पता है, u पता है, a भी पता चल गया, तो हम third equation भी यूज़ कर सकते हैं, या हमें time भी पता है, तो हम second equation भी यूज़ कर सकते हैं, second एगा यूज़ करें, तो s is equal to ut plus half a t square, तो u 0 है, तो u into t वालिए हम तो 0 हो गई, plus half, a किता है, 1 by 15, और t square, t square, t किता है, 300, 300 का square, यानि कि 300 into 300, तो 15 into 2, 30 होता है, तो 30 से 300 को cancel करोगे, तो बचेगा 10, तो ये, जो distance traveled है, 300 into 10, यानि कि 3000 मीटर, या 3000 मीटर को हम 3 किलो मीटर भी बोल सकते हैं, तो जो distance traveled है, वो होगा 3 किलो मीटर, और जो final velocity है, sorry, acceleration है, वो कितना जाएगा, 1 by 15 मीटर पर सेकेंड square, ठीक है, नेक्स्ट कुश्चन है, अब कार एसलिरेट्स यूनिफॉर्मली फ्रॉम, 18 किलो मीटर पर आवर, तो 36 किलो मीटर पर आवर, इन 5 सेकेंड, कैल्कुलेट, दी एसलिरेशन, and the distance covered by the car in that time, तो इसमें भी हमें गिवन क्या है, वो लिख ले, हम ऐसे भी लिख सकते हैं, गिवन, तो गिवन क्या क्या है, इनीशल वेलोसिटी यहाँ पर, कितनी है, 18 किलो मीटर पर आवर, तो अभी हमने देखा था, किलो मीटर पर आवर को, मीटर पर सेकेंड में convert करने के लिए, 5 बाइ 18 से हम multiply कर सकते हैं, तो यह कितना रहाएगा, 5 मीटर पर सेकेंड, इसको मीटर सेकेंड इन्वर्स ऐसे भी लिख सकते हैं, या, मीटर पर सेकेंड, ऐसे भी लिख सकते हैं, देन, इसको भी मीटर पर सेकेंड में करने के लिए, 5 बाइ 18 से multiply करते हैं, तो यह है 36 इन्टू, 5 बाइ 18 मीटर सेकेंड इन्वर्स, तो 18 से 36 कैंसल होगा, बचेगा 2, तो यह लेगा 10 मीटर पर सेकेंड, अब हमें initial velocity पता है, final velocity पता है, और time भी पता है, time कि तक दे रखता है, 5 seconds, और हमें क्या क्या निकालना है, एक तो acceleration निकालना है, और एक distance travel निकालना है, ठीक है, तो हम first equation यूज़ करें, acceleration निकालने के लिए, V is equal to U plus 80, तो यहाँ से A आ जाएगा, V minus U by T, तो V कितना है, 10, U कितना है, 5, T कितना है, 5, तो substitute कर जिए हमें सब कुछ, तो यह कितना आ जाएगा, 5 upon 5, 1 meter per second square, यह acceleration आ जाएगा, second हमें distance travel निकालना है, तो इसमें हम यह वाले equation लिख सकते हैं, UT plus half 80 square, तो यहाँ पर हम सब को इच substitute कर दें, तो U कितना है, 5, T कितना है, 5, प्लस half, A कितना है, वो हमने भी निकाला, 1, T है 5, तो T का square कितना हो रहाएगा, 25, तो कितना रहे गई, 5 into 5 is 25, 25 को 2 से divide करेंगे, तो कितना हैगा, 12.5, तो यह रहे गई, 37.5 meter, अच्छा, माल लो, अगर हमसे acceleration नहीं पूछा होता इस question में, सिर्फ हमसे distance traveled पूछा होता, तो फिर हम ऐसा भी कर सकते थे, कि हम acceleration, जो है, यह हमने निकाल लिया, time की रूंपज और नहीं, तो हम third equation भी use कर सकते थे, V square is equal to U square plus 2AS, ठीके, तब हमें, V पता है, U पता है, A पता है, तो हम इससे भी निकाल सकते हैं, और ऐसा नहीं कि answer अलग लगाएगा, answer same ही आएगा, बस हमको calculation सही तरीके से करनी है, तो यह अब इससे करके देखें, तो V square, V square किता हो गया, ठीक है, तो यह दोनों करने के ज़रूत निथांद अपना है, यह तो और ने यह निकाल दिया, ठीक है, बाइचांस हमको यह नहीं लगाना है, यह वाली equation लगानी है, तो हम इससे भी कर सकते हैं, तो V square किता हो गया, 100, U square is 25, E कितना आया था, acceleration आया था, 1, और S हमें निकालना है, तो 25 को इहर लाएंगे, तो 100 minus 25, is equal to 2S, तो 75 is equal to 2S, और S is equal to 75 by 2, तो 37.5 meter, तो ऐसे भी हम distance traveled, निकाल सकते हैं, using third equation, ठीक है, next question है, a train is traveling at a speed of 90 km per hour, brakes are applied, so as to produce a uniform acceleration of, minus 0.5 meter per second square, तो दो को अचलेरेशन negative है, मतलब retardation हो रहा है, find how far the train will go, before it is brought to rest, तब यहाँ पे भी हमें, given क्या क्यान है, क्या given है, initial speed कित्ती है, 90 km आवर इंवर्स, या पर आवर, इसको मीटर पर सेकंड में करने के लिए, किससे multiply करना है, 5 by 18, 18 into 5, 90, इतना आ गए है, 25 meter per second, acceleration गित्ता दे रखा है, minus 0.5 meter per second, इसको रहा है, यह given है, और find क्या रखना है, क्या find करना है, distance find करने है, ठीक है, और एक और जीच हमें पता है, देखो, क्या दे रखना है, कि finally, it stays brought to rest, तो हमें जो एक और जीच पता है, वो यह पता है, फाइनल जो वेलोसिटी है, वो 0 होगे, अब देखो, हमें वी पता है, यू पता है, ए पता है, एस निकालना है, तो इसमें सिर्फ एक ही एक्वेशन से काम हो जाएगा, third equation, क्योंकि नगत हम से time पूछा है, नग time दिया है, हम यह वाली equation यूज कर लें, V square is equal to, U square plus 2AS, तो V square केता होगे, 0, U square, 25 का square, 25 का square होता है, 625, plus 2, acceleration minus 0.5, into S, इसको solve करें, यह आ रहाएगा, minus को इधर लेंगे आएं, वाई, term to the positive हो जाएगी, 2 into 0.5 is 1, बचेगा सिर्फ S, यह वाली term पूरी, minus S आएगी, इधर लाएंगे तो S हो जाएगी, तो S is equal to 625 meter, तो यह answer आ जाएगा, कि कितना distance वो train, travel करेगी, rest पर आने से पहले, ठीक है, next question है, a stone is thrown, in a vertically upward direction, with a velocity of 5 meter per second, तो क्या दे रखा है, initial velocity 5 meter per second, कहांगी तरफ, उपर, if the acceleration of the stone, during its motion is, 10 meter per second square, in the downward direction, तो दो, velocity जो है, उपर की direction में है, तो अगर हम velocity को positive मान रहे हैं, यानि हमने उपर की direction को क्या मान लिया, positive, अब acceleration कहाना है, नीचे की direction में है, तो acceleration को हमी क्या लिखना पढ़ेगा, negative, कितना लिखना पढ़ेगा, minus 10, ठीक है, क्योंकि direction का इसमें, विशेश घ्यान रखना है, questions में, अब पूछा गया, what will be the height attained by this stone, height कूछी है, and how much time will it take to reach there, अब थोड़ा से इसमें दिमाग भी लगाना है, कि हमने किसी चीज को ऊपर फैंका, तो height कुछी कितनी height तक वो जाएगी, तो जितनी height तक वो जाएगी, तो जहां तक जाएगी, वहाँ पर velocity क्या होगी, 0, तो कोई भी object, move किस कारण से करता है, velocity के कारण, तो हमने एक object को ऊपर फैंका, तो वो ऊपर क्यों जा रहा है, क्योंकि velocity ऊपर है, उसका acceleration तो नीचे है, तो नीचे खींच रही है, तो नीचे खींच रही है अर्थ, इसका मतलब वो नीचे चला जाएगा, हमने velocity ऊपर दी, तो ऊपर गया, लेकिन अर्थ नीचे खींच रही है, तो उसकी velocity क्या होगी, कम, retardation होगा, और दीरे दीरे कम होते होते, क्या हो जाएगी, 0, जहां पर 0 होगी, वहां से फिर वो नीचे आना शुरू हो जाएगा, तो वही उसकी क्या होगी, maximum height, तो यह हमको यहां पर अपना दिमाग भी लगाना है, कि जो final velocity है, वो क्या हो जाएगी, 0, तो हमें height बताना है, और क्या बताना है, time भी बताना है, और यह हमें पता है, initial velocity 5, acceleration minus 10, velocity final 0, अब हमें patience यूज़ कर लें, पहले हमें time बताना है, तो v is equal to u plus 80 लगा गादे है, ठीक है, तो v क्या हो गया, 0, u कितना है, 5, यह कितना है, minus 10 t, तो यहां से time आजाएगा, 5 by 10, यानि कि 0.5 second, यह time आगया, दूसरा हमें क्या बताना था, height, तो अब इसमें हम यह वाली equation भी लगा सकते हैं, v square is equal to u square plus 2as, तो final velocity क्या होगे, 0, initial velocity 5, 5 by square 25, acceleration 10, minus 10, तो 2 into minus 10 is minus 20, और height displacement इसके बराबर जाएगा, height के बराबर, तो 20h is equal to 25, h is equal to 25 by 20, 5 से cancel होगा है, तो यह आ रहेगा 1.25 meter, यह height आ रहेगी, कितनी height तक object जाएगा, ठीक है, तो इस तरह से equation of motion पे based problems किये जा सकते हैं, कितनी है, ढ़ हुआा है, जबको अघ्ना किये जा रहे हैं,